Hello everyone, today I will talk about the one of the most dangerous disease, Encephalitis. Encephalitis in Hindi, it is called brain fever, दिमागी बुखार और इसको Japanese Encephalitis भी बहते हैं. आए दिन आप लोग आजकल के न्यूस पेपर में daily देख रहे होंगे कि बिहार में कई सारे बच्चों की Encephalitis की वज़े से death हो रही है, मौते हो रही हैं. और पिछले साल भी 2018 में पी गोरगपूर में कई सारे बच्चों की मौत हुई थी Encephalitis से, और उस होस्पिटल में oxygen की बहुत जादा कमी हो गई थी, तो उन्हें प्रॉपर oxygen प्रवाइड नहीं करया गया था, और इस disease में बहुत oxygen की ज़रूरत होती है, तो I will tell you what is Encephalitis, Enceph Encephalitis is an acute inflammation of the brain, जो Encephalitis है उसमें हमारा brain इंफ्लमेशन यानि की swelling हो जाती है, सूजन हो जाती है, तो जिसके वज़े से यह जो disease है, हमाएं हमें Encephalitis से infected करता है, और इससे जो है, ज्यादा तर छोटे बच्चे और जो old age के जो person होते हैं, वो ज्यादा सफर करते हैं, क्य J trip rage do, chicos J. अनुई हमें, जो जैनल जो किकर, जिसके और अजो में जो पस्टों ने मिलाहर इससे सोटों जाती है, असे बच्याय महारा साथी जो हिता हूँ. जो हमेले यह मुष्पशन्स जाती है, गया बद्पीहर मुष्वां है, तो जता हिए जो मॉस्कीतों आता है, जिस जब किसी इंसेक्ट, बर्ड या पिग्स जो सुवर होते हैं, उनको जब काटता है, तो उनके अंदर एक वायरस होता है, तो वो वायरस जो है, वो मौस्कीटों के अंदर एंटर कर जाता है, और वही जब सेम इंफेक्टेड मौस्कीटों हमें आकर के हमारे बाड़ी पर Japanese Encephalitis से तो आएए अप जानते हैं कि इसके symptoms क्या-क्या होते हैं symptoms इसके लक्षर क्या-क्या पियर हो सकते हैं जिससे आप पहले से ही aware हो जाएं और doctor से concerned कर सकते हैं तो जो इसका starting जो symptoms होता है शुरुआत में तो यह जो headache बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा fever यह सारे इसके जो symptoms होते हैं dizziness बहुत ज़्यादा ठकावट होती है आपको fatigue यह सारे things होती है और यही जब आपके symptoms बहुत ज़्यादा means अगर आपको बहुत ज़्यादा encephalitis से अगर आप पीडित हैं तो symptoms की बहुत ज़्यादा हो जाते हैं जैसे वही fever जो common fever होता है वो बहुत high fever हो जाता है बहुत ज़्यादा सर में दर्द होता है loss of appetite भूख न लगना convergence convergence यानि की दौर ही पढ़ना लोगों को दौर ही तक भी पढ़ते हैं लोगों की सोचने समझने वह सुनने तक की छमता भी खतम हो जाती है और लोग इस वज़े से यह सारी जो symptoms है वो बहुत ज्यादा होते हैं तो तुरंट मेंस उस case में डॉक्टर से concert करना चाहिए जब भी आपको आजकल के मौसम यह बहुत ज्यादा हो गया और यह जुलाई ऑगस सेप्टेंबर में ही यह ज्यादा स्प्रेड होता है मेंली और तो यह सारी इसके symptoms होते हैं बहुत ज्यादा और बच्चों में जब बच्चे अगर लगतार रोने लग जाए उन्हें भूख न लगे यह सारी जो अगर चीजें होती है तो तुरंट डॉक्टर से कंसर्ट करड़े और ओर ट्रीक्मेंट लेना चाहिए क् Nepal k姐 रोड़ी हिसके निधी के प्र Jaralsas कि ऊफ रफ्र व एक मैं अपे मिकानिक्सितु वे अपुमि . जैसे मैंने बताया आपको की यु मोस्केतों के कातने से होता है तो हमें जितने भी अपने ग्रको मोस्केतों फ्री रखना चाहिए जब इए भी निकलं जूंग उसका यू विंडोस डोर सोते हैं उसको ग्लोज रखें सोते समय मॉस्कीटो नेट का यूज करें शरदानी का यूज करें सोते समय तो ये सारे बचा हो सकते हैं और मॉस्कीटो जो है सबसे ज्यादा पल्यूटेड वाटर में उसका मतलब उसका जर्म होता है तो पल्यूटेड वाटर ध प्रफिशन फ्री रखें घर को ताकि मॉस्कीटो आने से अपने घर को बचाएं अपने घर में और इसके ट्रीटमेंट वेन यू विल गो तु दॉद दॉद्टर के पास जाएंगे तो डॉक्तर आपको एंटी कंवल्जन ड्रग देगा एंटी कंवल्जन यानि की जो दोरे दोरे इसके वज़े से तो उसको कम करने के ड्रग देगा और को इसतार डिल्ग करने के लिए दिजएस और ब्रेंट में खुराऊदี कंवल्जन ड्रग देन और Иशं-डिज़एस. में जो गाउ में रहते हैं क्योंकि वहां पर जो बहुत ज़्यादा पल्यूशन यानि कि जो पानी कटथा होता है उसके वज़े से मॉस्केटो बहुत ज्यादा बढ़ता है तो यह सारी चीजें हैं एंसेफलाइटिस के बारे में और यह बहुत ही डेंजरेश डीजीज है जि प्लीज इसे शेयर जरूर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसके बारे में अवेर हो सकें और कांड़ी लाइक इट और दोस्वार न्यूवां मैं चैनल प्लीज सब्सक्राइब इट थैंक्यू सो मच् झाल को